नमस्कार दोस्तों। यानि शरीर में आईरन की कमी की वजह से खून की कमी होने पर या खून की कमी को होने से रोकने के लिए फेरियम एकस्टी सिरप का उप्योग किया जाता है। और शरीर की कमजोरी को दूर करने में मदद करती है। शरीर में खून की कमी को मेडिकल भाशा में एनीमिया भी कहते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर फेरियम एक्स्टी सिरप को लेने की सला दे सकता है। प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान आईरन की अधिक आवशक्ता होती है। प्रेगनेंसी के दौरान अगर कोई महिला पर्याप मात्रा में आईरन का सेवन नहीं करती है। तो प्रेगनेंट महिलाओं में खून की कमी हो सकती है। फेरियम एक्स्टी सिरप का सेवन महिलाएं, वपुरुष दोनों ही कर सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं। शरीर में खून की कमी होने पर शरीर में बहुत ज्यादा थकान होना, शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी होना, तवचा और आंखों में पीलापन होना, उठते या बैठते समय चक्कर आना, हाथों वपैरों का थंडा होना, सिरदर्द रहना, छाती में दर्द होना, नाखोनो का कमजोर होना वर नाखोनों का आसानी से तूटना शरीर का तापमान कम रहना सांस लेने में तकलीफ होना सांस फूलना और दिल की धड़कन का तेज होना आधी लक्षण शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं इसके अलावा मिट्टी या कागस खाने की इच्छा होना में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षण नहीं होते हैं लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती हैं वैसे वैसे एनीमिया के लक्षण भी बढ़ते जाते हैं इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजोरी को दूर करने के लिए डॉक्टर फेरियम एक्स्टी सिरप को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वज चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में फेरियम एक्स्टी सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में फेरियम एकस्टी सिरप की वज़ा से कुछ साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं। आम तौर पर ये साइड एफेक्ट्स अस्थाई होते हैं। और जैसे जैसे आपका शरीर फेरियम XT सिरप के साथ तालमेल बनाता है, वैसे वैसे ये साइड इफेक्स भी कम हो जाते हैं, यदि इन में से कोई भी साइड इफेक्स लगातार बना रहता है, या ज्यादा होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहि फेरियम XT सिरप की वज़ा से तट्टी का रंग ब्लैक हो सकता है, फेरियम XT सिरप को पीते समय यदि फेरियम XT सिरप दातों पर लगती है, तो इसकी वज़ा से दातों पर काले रंग के धब्बे हो सकते हैं, इसलिए दातों को काले रंग के धब्बों से बचाने के जूस या पानी में मिलाकर पीना चाहिए और इसके अलावा आप फेरियम XT सिरप को स्ट्रॉ यानि जूस पिने वाले पतले पाइप की मदद से भी फेरियम XT सिरप को पी सकते हैं ताकि फेरियम XT सिरप की वजह से दातों के रंग को प्रभावित होने से बचाया जा सके फेरियम XT सिरप को लेने के बाद कम से कम 20 मिनिट तक आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर 5 मिलिलीटर फेरियम XT सिरप को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं ज्यादातर प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर फेरियम XT सिरप को प्रेगनंसी के पहले 12 सप्ता यानि प्रेगनंसी के पहले 3 महिने पुरे होने के बाद ही फेरियम XT सिरप को शुरू करने की सलाह देते हैं क्योंकि प्रेगनंसी के पहले 3 महिने के अंदर प्रेगनंट महिलाओं को उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या मुंग का स्वाद खराब होना आधी समस्याएं अधिक होती हैं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनेंसी का चौथा महिना शुरू होने के बाद ही फेरियम XT सिरप को शुरू करने की सलाह देते हैं लेकिन यदि किसी प्रेगनेंट महिला को एनीमिया की गंभीरता ज्यादा है तो डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी की शुरुआत से भी फेरियम एक्स्टी सिरप को लेने की सला दे सकते हैं वैसे ज्यादातर प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर सिरप की बजाय टैबलेट देना प्रिफर करते हैं फेरियम एक्स्टी सिरप की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको फेरियम एक्स्टी सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. अब हम डिस्कस करेंगे कि फेरियम एक्स्टी सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. डॉक्टर फेरियम एक्स्टी सिरप के साथ विटामिन सी की सिरप या विटामिन सी से भरपूर खादय पदार्थों जैसे टमाटर, आवला, संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, अमरूद और कीवी आधी को खाने की सला दे सकता है. क्योंकि विटामिन सी शरीर में आईरन के अवशोशन को बढ़ावा देता है, जिसकी वजह से फेरियम एक्स्टी सिरप की प्रभावशीलता बढ़ जाती है. आईरन के साथ चाए, कौफी, साबुत अनाज, अंडे और दूद या दूद से बने खादय पदार्थों को खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से शरीर में आईरन का अवशोशन कम हो सकता है. शरीर में एनीमिया की जाच कराए बिना फेरियम एक्स्टी सिरप को ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि शरीर में एनीमिया होने के अन्यकारण भी हो सकते हैं. जैसे शरीर में विटामिन B12 की कमी होना, हीमोलिटिक एनीमिया होना, अप्लास्टिक एनीमिया होना और साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया होना, अगर आपके शरीर में खून की कमी किसी अन्यकारण की वजह से हैं, और आप शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर की सलाह के बिना ही लगातार कई महीनों से फेरियम एकस्टी सिरप को ले रहे हैं। तो ऐसी स्थिती में फेरियम एकस्टी सिरप को लेने से शरीर में आईरन की ओवरडोज हो सकती है। शरीर में आइरन की ओवर्डोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ओगन्स को नुकसान पहुचा सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक फेरियम एकस्टी सिरप को नहीं लेना चाहिए। फेरियम एकस्टी सिरप के साथ पेट में गैस व एसिडिटी कम करने वाली एंटासिट दवाईयां, कैल्शियम सप्लिमेंट्स, टेट्रसाइक्लिन एंटिबायोटिक्स, पेनिसिलिन एंटिबायोटिक्स, थाइरोईड की सिरप और पारकिंसन्स डिजीज में उप्योग होने वाली लेवोडोपा सिरप के साथ फेरियम एकस्टी सिरप को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि इन दवाओं के साथ फेरियम एकस्टी सिरप को लेने से दवाईयां आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकती है, जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता कम हो सकती है या साइड इफेक्स होने का भी जोखिम अधिक हो सकता है अगर आप इन में से कोई भी दवा लेते हैं तो आपको फेरियम एक्सटी सिरप और इन दवाओं में कम से कम दो से लेकर तीन घंटे का गैप रखना चाहिए अगर आप अपने शरीर में खून की कमी को प तिल गुड और मुंगफली आधी का सेवन परियाप्त मात्रा में करना चाहिए क्योंकि इन में आईरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है वीडियो क आपको देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका फेरियम XT सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.